हेलो एवरीवन, अगर आप कुछ इस तरह की फ़ोटो को एडिट करना चाहते हो तो इस वीडियो को आपको एंड तक ज़रूर से देखना होगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
आपको इस वाले बैकग्राउंड को यहाँ पर ऐड कर लेना होगा और सारे बैकग्राउंड्स का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद में अब आपको ऐड फ़ोटो पे चलना है एंड आपको उस वाली फ़ोटो को ऐड करना है जिसको आप एडिट करना चाहते हो। तो हम लोग ये वाली फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं एंड आपको इस वाले फ़ोटो का बैकग्राउंड इरेज कर लेना होगा। तो सिंपली आप यहाँ देख सकते हो, इस पर हम लोग क्लिक करेंगे एंड यहाँ से अपना बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। इस तरह से आप देख सकते हो। एंड उसके बाद में हम लोग कुछ एडजस्ट कर लेंगे फ़ोटो को। इस तरह से एडजस्ट होने के बाद में अब आपको फिर से ऐड पर चलना होगा एंड आपको विंग्स की फ़ोटो को ऐड कर लेना होगा। एंड आपको कुछ इस तरह से इसको जूम करना है एंड जूम करने के बाद में आपको मॉडल के ऊपर रखना है एंड इस वाले ऑप्शन पे जाने के बाद में आपको मूव डाउन कर देना होगा कुछ इस तरह से एंड फिर से आपको इधर एडजस्ट कर लेना है। फिर से आपको ऐड पर चलना है एंड आपको किंग वाले को ऐड कर लेना होगा। ये अपना किंग वाला जो है पीएनजी, इसको हम लोग कुछ इस तरह से ऐड कर लेते हैं। इतना होने के बाद में फिर से हम लोग ऐड पर चलेंगे एंड फिर से पीएनजी को ऐड करेंगे। इसको भी हम लोग कुछ इस तरह से बड़ा कर लेंगे एंड आपको इरेज़र पे जाना है एंड कुछ इस तरह से आपको इरेज कर देना है एंड आपको यहाँ से डन कर देना होगा और यहाँ से आप डन कर दीजिए। तो इस तरह से कुछ अपना बन के रेडी हो चुका है। तो अब हम लोग लाइटरूम ऐप के ऊपर चलते हैं सीधे। तो हम लोग लाइटरूम ऐप के ऊपर आ चुके हैं एंड उसके बाद में अब आपको क्या करना होगा, मैं आपको एक फ़ोटो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, आप वहाँ पे जाना एंड उस फ़ोटो को आप डाउनलोड ईजिली कर लेना। एंड थ्री डॉट पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है एंड आपको कॉपी सेटिंग पे क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पर आपको सारा कुछ कॉपी यहाँ से कर लेना है एंड उसके बाद में आपको उस फ़ोटो पे थ्री डॉट पे आना है एंड यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। इतना होने के बाद में अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको मास्किंग में जाना है एंड आपको प्लस वाले पे क्लिक करना है एंड आपको यहाँ ऑप्शन दिख रहा होगा रेडियल ग्रेडियंट, इस पे आना है एंड कुछ इस तरह से करेंगे फ़ोटो को जूम करके। एंड उसके बाद में अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख रहा होगा लाइट का एंड यहाँ से एक्सपोज़र को हम लोग बढ़ा देंगे एंड उसके बाद में वाइट को भी थोड़ा यहाँ आप इंक्रीज़ कर देना एंड यहाँ से हम लोग फ़ोटो को डन कर देंगे। तो आप देख सकते हो चेहरे पर ग्लो कुछ इस तरह से अपना आ चुका है। इस तरह से करने के बाद में अब आपको ऑटो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा कुछ इस तरह से एंड यहाँ पर आपको कलर पे जाना है। कलर पे जाने के बाद में मिक्स टूल पे जाना है एंड यहाँ पर आपको इस तरह से इस तरह से इसको बढ़ा देना है। बढ़ाने के बाद में आप देख सकते हो यहाँ पर किस तरह से अपना बिफोर आफ्टर हो चुका है एंड फ़ोटो के यहाँ से आप सेव कर सकते हो।